नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका स्वागत है। तो देखिए, एनटीए की सबसे बड़ी लापरवाही जिसके कारण Ugc NET का एग्जाम हो गया है पोस्टपोन। तो पूरा नोटिस डिस्कस करने वाले हैं, वीडियो के अंदर बने रहिए। तो लेकिन इस पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट। अब होगा final revision Ugc NET paper one paper two के लिए सिलेक्शन होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि हम आपको देंगे इंडिया सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज, जिसमें आपको मिलेगा लगभग 5000 एमसीक्यूज आपके व्हाट्सएप पे पीडीएफ ग्रुप में। PAPER 1 की कॉस्ट है नाइन्टी नाइन रुपीज़ और पेपर 2 की कॉस्ट है नाइन्टी नाइन रुपीज़। ये सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हैं। सो बिना देर करिए अपना फ़ोन उठाइए, इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए। आपको लिखना है नाइन्टी नाइन रुपीज़, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। करिए बेस्ट तैयारी, बेस्ट। सो देखिए, बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इस नोटिस के अंदर, आप इसे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, अभी आपका जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन किया गया है। पोस्टपोन किनका किया गया है? जिनका कॉमर्स सब्जेक्ट है। पूरा नोटिस देखिए, पूरा नोटिस पढ़िए, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आपको यहाँ पे पता है कि देखिए जिनका 29 सितंबर को एग्ज़ाम है उनके एडमिट यहाँ पे admit card यहाँ पे उनके आ चुके हैं, ठीक है। लेकिन देखिए कॉमर्स का एग्ज़ाम भी 29 को है, अब उनका एग्ज़ाम पोस्टपोन किया है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आप लिखा है देखिए, in case of some candidate who have opted for commerce subject, यहाँ पे हाईलाइट किया है किसे, कॉमर्स सब्जेक्ट के रिगार्डिंग। ऐसे नहीं कि 29 सितंबर को जितने एग्जाम है सबका, लेकिन नहीं, कॉमर्स सब्जेक्ट के रिगार्डिंग ही इन्होंने बताया है कि कुछ कैंडिडेट हैं कॉमर्स सब्जेक्ट के जिनके देखिए admit card जो है वो सेंटर पे दिए जाएंगे, ठीक है। और जिनके admit card पे देखिए ये लिखा है ना जी करके ऐसे, ये क्या है, जिनके admit card ब्लैंक आ रहे हैं। मान लीजिए आपका 29 सितंबर को एग्ज़ाम है कॉमर्स का, अगर आपका admit card निकल गया तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन जिनका admit card ब्लैंक आ रहा है किसी कारण से, तो उनका एग्ज़ाम जो है वो 30 सितंबर के बाद होगा, 30 सितंबर के बाद, ठीक है। अब देखिए सबके यहाँ पे सब्जेक्ट पोस्टपोन नहीं हुए हैं, लेकिन कॉमर्स सब्जेक्ट पोस्टपोन हो गया एग्ज़ाम, लेकिन उन बच्चों का पोस्टपोन हुआ है जिनका admit card ब्लैंक यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। जिनका admit card देखिए निकल रहा है वो तो एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन देखिए जिनका admit card ब्लैंक आ रहा है तो उनका ही यहाँ पे एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ है। और उनका एग्ज़ाम कब होगा, 30 सितंबर के बाद। वो ये ना सोचे कि हमने admit card निकाल रहे हैं, निकल नहीं रहा, admit card आया नहीं है, आ गए हैं 29 के, लेकिन जिनका नहीं निकलेगा खास करके कॉमर्स सब्जेक्ट के लिए उनका ही 30 सितंबर के बाद होगा। बाकी जिनका मैनेजमेंट सब्जेक्ट है, अदर सब्जेक्ट है, उनका उस दिन एग्ज़ाम डेफिनेटली होगा। तो सबसे पहले आप क्या करें कि अपना admit card को डाउनलोड करें। अगर आपका हो जाए तो आप एग्ज़ाम दीजिए, नहीं हो रहा है डाउनलोड, ब्लैंक आ रहा है, तो आपका एग्ज़ाम जो है वो 30 सितंबर के बाद होगा, ठीक है। सो ये सबसे बड़ी लापरवाही है एनटीए की, तो एक एग्ज़ाम उनसे, उनसे ढंग से नहीं करवाया जा रहा, ठीक है। तो फिर भी क्या कर सकते हैं आप और हम, तो वीडियो भी बना सकते हैं, हम उनको कॉल भी कर सकते हैं, लेकिन उनसे कोई फ़ायदा होता नहीं है। वो करते अपनी मर्ज़ी है, तो हमें उसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ता है। सो बने रहिए हमारे साथ, सब्सक्राइब करिए Study Bharat यूट्यूब चैनल, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए और सब्सक्राइब करने के बाद ज्वाइन करिए फ्री TELEGRAM CHANNEL, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो टेक केयर, जय हिंद।